हाय गाइस, मेरा नाम है संदीप और ये है CherishOS का लेटेस्ट 4.0.5 अपडेट Redmi K20 Pro के लिए, जिसको मैंने कल से इंस्टॉल करके रखा है और पूरा एक्सपीरियंस आपके साथ मैं इस वीडियो के अंदर शेयर करता हूं। बट आप लोग अगर आप चैनल पे पहली बार हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर देना। सबसे पहले बात करेंगे अबाउट फ़ोन पेज की, तो यहाँ पे आपको चेरिश वर्जन मिलता है 4.0.5, डिवाइस रफाइल है, रिलीज टाइप ऑफिशियल है, एंड्रॉयड वर्जन 13 आपको मिलेगा। उसके बाद सितंबर का security patch level Soviet star kernel है, सितंबर 20 से Updated और सिनलिक स्टेटस ROM के अंदर एनफोर्सिंग है। सबसे पहले आपका जो डिवाइस है वो यहाँ पर सर्टिफाइड है, वाइड वैन एल वन आपको मिलेगा और यहाँ पर आप देखोगे गूगल फोटोज़ के अंदर स्पूफिंग है और एफ टू एफ एस के अंदर आप इसको फ्लैश कर सकते हो। ये आपको चार्जिंग स्पीड मिलती है 18 वॉट से और मैक्सिमम जो टेम्परेचर मेरे को मिला 37 38 डिग्री के आसपास था और उस टाइम स्पीड भी ऑलमोस्ट 3000 मिली एम्पियर के आसपास मेरे को देखने को मिल रही थी। अगर आप ROM को नॉर्मली यूज़ करोगे तो जो एक्टिव ड्रेन ऑलमोस्ट आपका जाएगा वो 8 टू 9 परसेंट पर आवर के आसपास होने वाला है and idle drain 0.29 percent per hour के आसपास। डीप स्लीप यहाँ पर वर्किंग है। और सीपीयू थ्रॉटलिंग ग्राफ की बात करें 83% तक सीपीयू थ्रॉटल होता है, 2,15,000 के आसपास मैक्सिमम जीआईपीएस और एवरेज है 1,81,000 के आसपास। और गीक बेंच 5 के स्कोर्स आप चेकआउट कर सकते हो, काफ़ी अच्छे स्कोर्स आपको मिल जाएंगे। इवन जो वाइल्ड लाइफ टेस्ट के अंदर स्कोर्स है वो भी आप देख सकते हो। और बात करेंगे इसके स्टॉक कैमरा की, तो यहाँ पर आपको कैमरा I think देखने को मिल जाता है ये बी एस जी 8.1। तो ये आप यहाँ पर कैमरा ट्राई कर सकते हो, जिसमें स्लो मोशन वीडियोस आपकी वन बाई फोर एक्स तक वर्किंग है और वन बाई एट एक्स के ऊपर क्रैश करता है। बाकी अगर आप यहाँ पर L M C eight point four try करना चाहते हो तो यहाँ पर भी जो वीडियोज़ है वो स्लो मोशन में आप रिकॉर्ड कर सकते हो वन बाई एट एक्स तक। और कैमरा के अंदर अगर मैं आपको मोड्स दिखाऊं तो टू एक्स के ऊपर आपका कैमरा क्रैश करता है। सो अल्ट्रा वाइड और टू एक्स आपका यहाँ पर वर्क नहीं करेगा, उसके बिना ऑलमोस्ट सभी फीचर्स वर्किंग है। Smoothness की बात करें तो यहाँ पर क्विक सेटिंग पैनल के अंदर कोई लैग स्टटरिंग आपको नहीं आने वाला। जो एक्सपीरियंस है काफ़ी स्मूथ है। और इसके अंदर आपको जो स्टॉक लॉन्चर मिलता है वो ऑफकोर्स पिक्सल लॉन्चर है। और इसके अंदर जो ऐप ओपनिंग क्लोजिंग एनिमेशन की स्पीड है ना वो आपको कुछ ऐसी देखने को मिल जाएगी। इवन जो यहाँ पर एक्सपीरियंस है ना वो काफ़ी स्मूथ है और ऐप ओपनिंग क्लोजिंग में आपको कोई लैग स्टटरिंग नहीं आने वाला। जो एक्सपीरियंस है वो काफ़ी ज़्यादा सुपर स्मूथ आपको मिलने वाला है। एंड टचेस वगैरह भी आप यहाँ पर देख सकते हो, काफ़ी अच्छे से वर्किंग है, सो कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली। और यहाँ पे हैप्टिक्स वगैरह भी आपको मिल जाएंगे। लेफ्ट साइड में जो गूगल कार्ड है वो आप चेकआउट कर सकते हो, कुछ ऐसी ऑप्टिमाइजेशन आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है अगर आप स्क्रोलिंग करना चाहते हो। वैसे प्रीवियस जो अपडेट आया था ऑफिशियल एंड्रॉइड 13 का, उसके अंदर मैंने ऑलमोस्ट आपको काफ़ी सारे चेंजेस बताए थे एंड्रॉइड 13 बेस्ड जो चेरिश सेटिंग्स के अंदर मिलते हैं। तो इसके अंदर आपको यहाँ पर लेआउट सेम मिलता है। सिस्टम के अंदर स्टेटस बार के अंदर आपको बैकग्राउंड चिप वगैरह, network traffic indicator, battery icon styles यहाँ पर मिलेंगे स्टेटस बार और क्विक सेटिंग पैनल के लिए। देन क्लॉक सेंटर में लगा सकते हो। वॉल्टी आइकॉन यहाँ पर आपको काफ़ी ज़्यादा मिल जाएंगे, आप कस्टमाइज कर सकते हो। वो वाईफाई आइकॉन्स भी हैं। उसके बाद यहाँ पर नोटिफिकेशन काउंट है, कलर्ड आइकॉन्स आपको मिलेंगे। क्विक सेटिंग में ट्रांसपेरेंसी और आप यहाँ पर फ्लूइड यूआई का जो है quick setting style tile style लगा सकते हो। और उसके बाद यहाँ पे आपको जो है डेटा यूसेज का ऑप्शन, टाइल लेआउट आपको मिलेगा। कॉलम जो है अपने अकॉर्डिंगली पोर्ट्रेट में आप कस्टमाइज कर सकते हो। सेटिंग का लेआउट यहाँ से कस्टमाइज कर सकते हो। मैंने चेरिश क्लीन लगा रखा है। बाकी ये तीन ऑप्शंस आपको यहाँ पे मिलेंगे। डार्क थीम का ऑप्शन है, हेडलाइन बॉडी फॉन्ट्स आपको मिलेंगे, आइकन पैक्स आपको मिलते हैं, उसके बाद आइकन शेप वगैरह मिलेगी और सिग्नल आइकॉन्स भी काफ़ी ज़्यादा आपको मिल जाएंगे। बाकी वाईफाई आइकॉन भी कस्टमाइज़ करने के लिए अच्छे खासे फीचर्स आपको मिलते हैं। उसके बाद बटन्स की बात करें तो सिस्टम नेविगेशन में चलते हैं, टू बटन थ्री बटन है। पिल की लेंथ इंक्रीज करने का ऑप्शन ऐड हो चुका है, स्पेस अंडर द कीबोर्ड का ऑप्शन आ चुका है और यहाँ पे बाकी ज़्यादा चेंजेस अभी देखने को नहीं मिले। एनिमेशंस के अंदर अभी कुछ भी ऐड नहीं किया गया। लॉक स्क्रीन के अंदर एज लाइटिंग है, डबल टैप टू स्लीप का ऑप्शन मिलेगा। उसके बाद चार्जिंग इन्फो का ऑप्शन है और लॉक स्क्रीन जो है क्लॉक स्टाइल्स आपको मिलेंगे। और यहाँ पे जो है आपको आइकॉन पिकर देखने को मिलेंगे फिंगरप्रिंट के। उसके बाद यहाँ पे प्रेस्ड आई कलर्स भी आपको मिल जाएंगे और यहाँ पे जो है एनिमेशंस भी आप काफ़ी सारे देख सकते हो। तो काफ़ी सारे चेंजेस आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेंगे। बाकी अगर आप पावर मेन्यू में जाओगे, एडवांस रीस्टार्ट है, नोटिफिकेशंस के अंदर आओगे तो यहाँ पे आपको किल ऐप बटन और इन कॉल वाइब्रेशन ऑप्शंस मिलेंगे। मिसलेनियस में आपको यहाँ पर अनलिमिटेड जो है फोटो स्टोरेज और हायर एफपीएस का ऑप्शन देखने को मिलता है। और डिस्प्ले में आपको वही सारे चेंजेस देखने को मिलेंगे जो कि मैंने आपको प्रीवियस अपडेट के अंदर बताए थे। Wallpaper एंड स्टाइल के अंदर आपको जो है मैक्सिमम ग्रिड्स फाइव क्रॉस फाइव तक मिलेंगे। उसके बाद बैटरी का सेक्शन या आपका यहाँ पर ट्वेंटी फोर आवर्स वाला ऐड हो चुका है। और सेम चीज़ यहाँ पर एवोल्यूशन एक्स के अंदर भी मैंने आपको बताई थी। सिक्योरिटी का भी लेआउट देखोगे तो वो भी अपडेट हो चुका है, वो एंड्रॉयड ट्वेल्व एल वाला आ चुका है, एंड्रॉयड ट्वेल्व वाला। और यहाँ पे फिंगरप्रिंट की जो स्पीड है वो एक्सीलेंट आपको देखने को मिल जाती है। इवन मैं आपको दिखा देता हूँ, कुछ ऐसी स्पीड आपको स्क्रीन ऑन के साथ में मिलेगी एंड स्क्रीन ऑफ के साथ में भी जो स्पीड है वो काफ़ी ज़्यादा फास्ट आपको मिलती है एंड काफ़ी रिलायबल है। So as you can see आपको कुछ ऐसी स्पीड यहाँ पर मिल जाएगी। और सिस्टम में आपको ओटी अपडेट्स चेकआउट करने के लिए अपडेटर मिलेगा और यहाँ पे स्क्रीन ऑफ एफओडी का ऑप्शन मिलेगा। उसके बाद स्वाइप टू स्क्रीनशॉट का भी ऑप्शन। बीजीएमआई की बात करेंगे तो बीजीएमआई 60 एफपीएस के ऊपर वैसे काफ़ी स्मूथली चल रहा था एंड कोई भी मेरे को ऐसे मेजर ड्रॉप वगैरह देखने को नहीं मिले गेम प्ले के टाइम। और मैंने स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी ट्राई किया तो कोई ऐसे मेजर एफपीएस ड्रॉप नहीं मिला। हालांकि समटाइम्स काफ़ी जो है मिनिमल टाइम के लिए यहाँ पर 53 के आसपास मेरे को एफपीएस मिला था, बट जो Smoothness है वो काफ़ी अच्छी है। अगर आप एक हार्डकोर गेमर हो तब तो ये मैं रिकमेंड नहीं करूंगा, क्योंकि पीक परफॉर्मेंस आपको फिलहाल इस अपडेट के अंदर नहीं मिलती। होपफुली आने वाले कुछ अपडेट के बाद यहाँ पर जो आपको पीक परफॉर्मेंस वगैरह रोम्स के अंदर मिलनी स्टार्ट हो जाएगी। बट फिलहाल अगर आप एक नॉन गेमर हो या फिर जो है कैजुअल लेवल से बेटर गेमिंग करना चाहते हो तब ये ROM आपको रिकमेंडेड है। बाकी इस वीडियो के लिए आपको बस इतना ही, और चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके जाना और नोटिफिकेशन बेल कॉल पे करके रखना। मिलेंगे नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।